नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। UPSSSC PET 2022 के लिए नोटिफिकेशन आ गया है, आप लोग देख सकते हैं। 2021 की परीक्षा हो चुकी थी, अब 2022 के लिए जो पेट की परीक्षा होगी उसके लिए नोटिफिकेशन आ गया है। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले कि ऑनलाइन आवेदन और शुल्क जमा करने के प्रारंभ होने की जो तिथि है वो है 28 जून, मतलब आज से ही आप फॉर्म भरना शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा जो फीस सबमिट करने की लास्ट डेट है या फिर ऑनलाइन आवेदन की आखिरी जो तारीख है वो है सत्ताईस सात दो हज़ार बाईस, मतलब सत्ताईस जुलाई तक। शुल्क जमा करने से संबंधित और आवेदन से संबंधित जो भी संशोधन होगा उसके लिए तीन अगस्त 2022 आखिरी डेट है। पहले से ही एग्ज़ाम के बारे में आपको बता दिया गया है कि कब परीक्षा होगी, इसके बारे में कैलेंडर जारी कर दिया गया था। अब हम बात करते हैं सबसे पहले कि आपको क्या करना है। तो देखिए कैसे फॉर्म भरना है ये आपको पता है। आपको सबसे पहले U P triple S C dot G O V dot in पर जाना है, वहाँ जाकर रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद से आप इस फॉर्म को पूरा फिलअप कर सकते हैं, फिर पेमेंट कर सकते हैं और बाद में आप अगर चाहें तो संशोधन भी कर सकते हैं। उसके लिए भी दिया गया है आपको अगस्त में, तीन अगस्त तक दिया गया है। यहाँ पे आप देखिए, ये आपको दिया गया है तीन अगस्त दो हज़ार बाईस, ये संशोधन की तिथि है। चलिए आगे बात करते हैं इसी में। अब हम बात कर लेते हैं syllabus क्या है। तो syllabus जैसा कि आपको पता है, परीक्षा की अवधि दो घंटे है, प्रश्नों की संख्या कुल सौ है और सौ नंबर के ही प्रश्न पूछे भी जाएंगे। और ये कैसा एग्ज़ाम होता है मैं पहले बता दूं कि इसकी प्रकृति क्या है। प्रकृति ये है कि सबसे पहले ये परीक्षा जब आप देंगे तो ग्रुप डी और ग्रुप सी, उत्तर प्रदेश में यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा जो परीक्षाएँ आयोजित होंगी उसके लिए ये आप कह सकते हैं कि अर्हता परीक्षा है, प्री एग्ज़ाम है। जैसे लेखपाल की परीक्षा आपको देनी है तो इसके लिए बासठ नंबर कट ऑफ गया था, तो हर एक परीक्षा के लिए सीट के हिसाब से कट ऑफ जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि आप जितना अधिक नंबर लेकर आएंगे इस परीक्षा में उतना आपके लिए फ़ायदा होगा। सबसे पहले बात करें तो यहाँ देखिए भारतीय इतिहास से पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, मौर्य वंश, गुप्त वंश, हर्षवर्धन है। अब देखिए इसमें गुप्त वंश में दिया है समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, तो आपको इन्हीं दो के बारे में पढ़ना है। बाकी आप अशोक के बारे में पढ़ रहे हैं, बृहद्रथ के बारे में पढ़ रहे हैं, बिंदुसार के बारे में पढ़ रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा आपको होने वाला नहीं है। फिर वैसे ही सल्तनत काल है, मुगल साम्राज्य है, मराठा है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से भी पाँच नंबर का प्रश्न है, मॉडर्न हिस्ट्री आप कह सकते हैं। इसमें स्वाधीनता आंदोलन के जो प्रारंभिक वर्ष थे, स्वदेशी आंदोलन था, महात्मा गांधी का जो आंदोलन था उससे संबंधित, फिर 1935 का जो एक्ट था वो आपको याद करना पड़ेगा, और भारत छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज और नेताजी सुभाष चंद्र बोस। देखिए जो टॉपिक दिया है एकदम उस टॉपिक पर फोकस करना है आपको। फिर भूगोल में है, भूगोल भी पाँच नंबर का पूछेगा, आप देख सकते हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था भी पाँच नंबर का है। इसमें जो मुख्य है वो है उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यानवे तक जो भारत में योजनाएँ चली, पंचवर्षीय योजनाएं चली, हरित क्रांति हुई, दुग्ध क्रांति हुई, ये सारी चीज़ें आपको इसमें आ जाएंगी। फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में जो सुधार हुए वो, और उसके बाद दो हज़ार चार, दो हज़ार चौदह के बाद, मतलब वर्तमान जो सरकार है इसके बाद जो भी चीज़ें की गई, जैसे कृषि में सुधार किया गया, जीएसटी लाया गया, तो उससे संबंधित चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेंगी। फिर भारतीय संविधान पढ़ना है आपको। भारतीय संविधान में जो मुख्य विशेषता है, डीपीएसपी पढ़ना है, फंडामेंटल राइट पढ़ना है, पार्लियामेंट्री सिस्टम पढ़ना है, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के बारे में पढ़ना है, जिला प्रशासन और पंचायती राज के बारे में पढ़ना है। सामान्य विज्ञान में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो मिलाकर पाँच नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। एलिमेंट्री अर्थमेटिक्स मतलब जो प्रारंभिक अंकगणित होता है उससे पाँच नंबर के प्रश्न, जो टॉपिक दिया है वही पढ़ना है आपको। पूर्ण संख्या दिया है, प्रतिशतता दिया है, साधारण अंकगणितीय समीकरण है, वर्गमूल है, घनमूल है, घातांक है, करनी है, घातांक है और घात है, और फिर औसत है। उसके बाद हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी में आपको संधि है, विलोम है, पर्यायवाची है, वाक्यों के लिए एक शब्द है, लिंग, समश्रुति भिन्नार्थक शब्द, उसके बाद मुहावरे, लोकोक्तियाँ, सामान्य शुद्धियाँ और लेखक की रचनाएं। अंग्रेजी से भी पाँच नंबर का प्रश्न पूछेगा, इसमें अपठित गद्यांश भी पूछेगा। और बात करें तर्क शक्ति की मतलब रीजनिंग की, तो पाँच नंबर यहाँ से भी है। करंट अफेयर दस नंबर का पूछेगा और जो जनरल अवेयरनेस है उसमें भी आपका पूछेगा दस नंबर। इसको हम बोलते हैं विधि, विधि जो होता है ना, विविध मिसलेनियस जो टॉपिक्स होते हैं, जैसे किस देश का क्या करेंसी है, किस देश की राजधानी कहाँ पर है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। फिर यहाँ देखिए अपठित गद्यांश, ये दस नंबर के आएंगे हिंदी के। ग्राफ की व्याख्या और विश्लेषण भी दस नंबर और तालिका से संबंधित प्रश्न भी दस नंबर, कुल सौ नंबर का होगा। क्रमांक एक से नौ तक का डिफिकल्टी लेवल जो है वो एनसीईआरटी के बेस्ड होगा। एनसीईआरटी में जो परीक्षा होती है सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी लेवल पे, उसके हिसाब से कक्षा दस और बारह। माइनस मार्किंग भी है, एक बटा चार का माइनस मार्किंग भी है, ये भी याद रखिएगा। खैर ये सब तो बात की बातें हैं, फिलहाल आप लोग इस फॉर्म को भर दीजिए। मैं फिर से बता रहा हूँ कि 28 जून 2022 से लेकर 27 जुलाई 2022 तक आप फॉर्म भर सकते हैं। 3 अगस्त 2022 तक आप इसमें संशोधन कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।